Happy birthday to you.
नमस्कार, बहुत स्वागत है। देख रहे हैं ज्योतिष दिशा स्पेशल, मैं हूं आपके साथ आपका एस्ट्रो फ्रेंड। आज 24 फरवरी को जन्म पाए लोगों की पूरे वर्ष की कहानी और आज जिनका हैप्पी मैरिज एनिवर्सरी है उनकी भी पूरे साल की कहानी एक साथ हम बताएंगे। मैरिज एनिवर्सरी वालों के लिए साल की कहानी क्या, एक उपाय बताते हैं। तो सबसे पहले तो भैया बहुत सारी बधाइयाँ और बहुत सारी शुभकामनाएं आप दोनों लोगों को जिनकी आज शादी की सालगिरह है या जिनका आज जन्मदिन भी है। पहले आपको हम ग्रहों की स्थिति बता देते हैं। सूर्य बुध धनुराशि में है, मंगल mesh का है, राहु kark का, चंद्रमा tula का, शुक्र शनि dhanu का और केतु makar का। आज चंद्रमा स्वाति नक्षत्र के द्वितीय चरण में है। ये चरण थोड़े से पीड़ित वाले होते हैं, लिहाजा थोड़ी बहुत दिक्कत आपको ये दे सकता है। राहु का नक्षत्र। चलिए सबसे पहले बताते हैं आपकी पूरे वर्ष की शिक्षा। खूब सारे उठापटक के साथ आपकी शिक्षा रुक सकती है इस साल। अकस्मात कुछ अनहोनियां आपकी शिक्षा पर प्रभाव डाल सकती है। आपको आज के दिन कुछ उपाय हम बताएंगे, करना होगा, नहीं तो अप्रैल मई तक तीन महीने अभी समस्याओं से जूझते हुए शिक्षा से विमुखता रहेगी। अगर आप 24 फरवरी को जन्म पाए हैं तो व्यापार व्यापार की स्थिति सामान्य है। बड़े निर्णय अप्रैल में ले लीजिए, मई जून आते आते उन्हें इंप्लीमेंट कर सकते हैं, क्योंकि मई जून तक आपकी स्थिति अच्छी है। जुलाई में न निर्णय लेना है न किसी चीज़ को इंप्लीमेंट करना है, बरसात तक रुक जाइएगा। अगर आप 24 फरवरी को जन्म पाए हैं तो अक्टूबर के बाद फिर से एक बार आपका व्यापार चमक सकता है, शुभता आपको मिल सकती है। प्राइवेट सेक्टर, प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए 12 अप्रैल से लेकर 22 मई के बीच में इंटरव्यू अगर है तो नई नौकरी मुबारक हो, मिठाई बांट दीजिए। विदेश जा कर के कोई बड़ी नौकरी आदि करने के अगर पक्ष में थे आप तो हम आपको बताते हैं 26 सितंबर के बाद अगर आप प्रयास करेंगे तो इस दिशा में सफलता आपके कदम चूम लेगी। ये मजबूती है ज्योतिष शास्त्र में मेरे शोध का कि इस दृढ़ता से मैं अपनी बात आप लोगों के सामने रखता हूं।
कहीं निवेश आदि करने के विषय में विचार कर रहे हैं और 24 फरवरी को आपका जन्म है तो बिल्कुल उपयुक्त टाइम है, अचल संपत्ति में निवेश कर सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर वाले कहीं वाहन आदि चेंज करना चाहें तो वो भी सितंबर अक्टूबर 2019 के बाद कर सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर वालों की शादी के योग्य अगर अवस्था है तो उसके भी चांसेस बने हुए हैं, बट अक्टूबर के बाद। दिनांक 24 फरवरी को जन्म पाए लोग गवर्नमेंट सेक्टर, अच्छा समय रहेगा, बॉस प्रसन्न रहेंगे। अक्टूबर नवंबर से पहले वर्कलोड ज़्यादा रहेगा, अक्टूबर के बाद ट्रांसफ़र होने के बाद वर्कलोड कम हो जाएगा। हो सकता है कि आप एक दो वर्ष प्रमोट भी हो जाए। मैरिड लाइफ, 24 फरवरी को जन्म पाए लोगों का दाम्पत्य जीवन कई तरह से उठापटक भरा दिखाई दे रहा है। हो सकता है कि आपके जीवन में कुछ अकस्मात अनहोनी हो जाए और पति पत्नी एक दूसरे से हमेशा के लिए बिछड़ भी सकते हैं। दाम्पत्य जीवन का असर बिल्कुल कम है। इस चीज को बहुत मजबूत करने की आवश्यकता है, बहुत मजबूत रखने की आवश्यकता है। दिनांक 24 फरवरी लव लाइफ। लव लाइफ में तो अगर आप 24 फरवरी को पैदा हुई हैं, पंचमेश बुध लग्न में बैठा है सूर्य के साथ, लव लाइफ छुपा नहीं रह पाएगा। हो सकता है कि ये लोगों की निगाह में आ जाए या हो सकता है कि आप शादी कर लें। शादी के लिए समय सबसे उपयुक्त जो मैं आपको बताना चाहूँगा 22 जुलाई 2019 के बाद है। दिन शुक्रवार का चयन करिएगा, आपके लिए शुभ होगा। चंद्रमा तुला राशि का है वर्षफल में। स्वास्थ्य, स्वास्थ्य के लिए समय अनुकूल नहीं है। हड्डी और जोड़ों का दर्द आदि सूर्य चूंकि कुंभ राशि में है तो बोन्स की दिक्कत देगा ही देगा। पहले से चल रही है तो बहुत सावधान रहिएगा। शुक्र शनि साथ बैठे हैं तो शुगर 100% होना है। 45 प्लस वाली एज को ज़्यादा सावधान कर रहा हूँ, महिलाएं स्पेशली। धनु राशि की महिलाएं ज़्यादा सावधान रहें अगर आप 24 फरवरी को पैदा हुई हैं। ठीक है, क्या उपाय करना चाहिए मैं आपको उपाय बताता हूँ। तीन कंबल का दान करके एक पीपल का पौधा किसी पब्लिक प्लेस पे लगा दीजिएगा।
शुभकामनाएं। आज अगर आपकी शादी की सालगिरह है तो तीन साबुत हल्दी, चने की दाल का दान पति पत्नी मिलकर करें और पति पत्नी मिलकर ही किसी ज़रूरतमंद को भोजन भी करा दें। Thank you so much. आप हमसे पटना और मुंबई में, माफ़ कीजिएगा, पुणे और मुंबई में मिल सकते हैं। दिनांक छः सात मार्च को पुणे में, आठ नौ दस मार्च मुंबई में। प्लेट चल रहा है, नंबर चल रहा है। अपॉइंटमेंट के लिए फ़ोन करें, अपॉइंटमेंट लें। कल्चर वैली खोलना चाहते हैं, अनलिमिटेड अर्निंग के साथ हमसे कनेक्ट होना चाहते हैं, एक लाइफ टाइम बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं, तो उसके लिए भी आप हमसे मिलने आ सकते हैं, बशर्ते आपके निवेश करने की क्षमता लगभग बीस लाख हो। आइए, कल्चर वैली आपका इंतज़ार कर रहा है। Thank you so much. प्यार बनाए रखिए। नमस्कार। के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिए।